हाय फ्रेंड्स, मैं रेशु एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Reshu's vlogs में। सो, आज के इस वीडियो का टॉपिक है, अगर आपकी डिलीवरी डेट भी नज़दीक है, मतलब आपकी डिलीवरी में 15 से 20 दिन बचे हुए हैं, तो आपको ऐसे कौन से काम करना चाहिए जिससे कि आपकी डिलीवरी आसान हो, कम दर्द में हो, बच्चेदानी का मुंह समय पर खुले, कुल मिला के डिलीवरी बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाए और मिनटों में हो जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए? सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे दो इम्पोर्टेंट टिप्स बताने वाली हूँ इस वीडियो में, जो आपको अपनी डिलीवरी के 15 से 20 दिन पहले ज़रूर करना चाहिए। इससे आपको अमेजिंग फ़ायदे मिलेंगे। सो वीडियो आप सभी लेडीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो जो normal delivery चाहती हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से हमेशा की तरह मेरी वही रिक्वेस्ट है, चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका कुछ नहीं लगना, ठीक है। तो रेड कलर का जो बटन है उसको ग्रे कर दीजिए, पास में जो घंटी है उसको भी जरूर क्लिक कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो विदाउट टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड, normal delivery के लिए आप काफ़ी सारी मशक्क़तें करती हैं। स्टार्टिंग से ही normal delivery के बारे में सोचने लगती हैं कि मेरा बच्चा normal delivery से आसानी से आ जाए, सिजेरियन डिलीवरी की ज़रूरत ना पड़े। और वो सही बात है, सिजेरियन डिलीवरी में वैसे काफ़ी दिनों की दिक्कतें फेस करनी पड़ती है, normal delivery में कुछ ही दिन की प्रॉब्लम होती है और हम अपने घर का काम वाम और बिल्कुल फिट हो जाते हैं। तो हर कोई इसी वजह से normal delivery चाहता है। तो आप अपनी normal delivery को और ज़्यादा आसान बनाने के लिए और क्या-क्या कर सकती हैं, तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जैसे ही आपकी डिलीवरी डेट में 20 दिन बचे हुए हैं, आपको कुछ बातों का ध्यान रखना शुरू कर देना है। सबसे पहली बात है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है आपकी normal delivery में, वो है कब्ज़। कब्ज़ आपको नहीं होने देना है। अगर आपको नौवें महीने में कब्ज़ की प्रॉब्लम नहीं है तो आपकी डिलीवरी समय पर होगी, लेबर पेन समय पर आएगा, बच्चा भी गर्भ में अपना हेड डाउन समय पर कर लेगा। कब्ज़ जब आपको होती है ना तो क्या होता है, हर चीज़ें ये डिले हो जाती हैं, मतलब इन चीज़ों में देर हो जाती है टोटल, मतलब कि डिलीवरी आपकी काफ़ी लेट हो जाती है और साथ में डिलीवरी में प्रॉब्लम भी आ सकती है, मतलब normal delivery में दिक्कतें आ सकती हैं। जब आपका बच्चा ही हेड डाउन पोजीशन में नहीं आ पाएगा तो normal delivery कैसे होगी? वही तो एक मेन कंडीशन होती है normal delivery के लिए कि बच्चा अगर सही पोजीशन में है तो। तो कब्ज़ इन सारी चीज़ों को रोकती है, ना तो गर्भ में बच्चे को हेड डाउन पोजीशन में आने देती है, क्योंकि अगर आपको कब्ज़ है, आपका जो मलाशय है वो मल से भरा हुआ है, आपको मतलब कि पॉटी आती नहीं है, स्टूल पास होते ही नहीं है, तो कहाँ जाएगा वो चीज़? आपके पेट में ही, मतलब आपके मलाशय में ही भरा रहेगा ना। तो जब आपका मलाशय मल से भरा रहेगा तो गर्भ में बच्चे को ज़्यादा जगह नहीं मिलेगी और बच्चा अपनी सही पोजीशन में नहीं आ पाएगा। इसलिए एक मेन रोल अदा आपकी डिलीवरी में जो चीज़ करती है वो होती है कब्ज़।
इसीलिए आपको कोशिश करनी चाहिए कि नौवां महीना जैसे ही आपका लग जाता है आपको कब्ज़ नहीं होने देना है। कब्ज़ ना होने देने के लिए आप, आप कुछ टिप्स अपना सकते हैं। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, पानी की कमी बिल्कुल नहीं होने देना चाहिए। पानी जैसे आपको पूरी प्रेगनेंसी ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिससे कि घर में अंदर बच्चे के पानी की कमी ना हो, तो इसलिए पानी खूब पिएं। पानी पिएंगे तो आपका डाइजेशन सिस्टम अच्छा बनेगा, जो चीज़ें आप खाएंगे वो डाइजेस्ट हो जाएंगी। लेकिन आलतू फालतू चीज़ें आपको नहीं खानी है, घर का हेल्दी खाना ही आपको खाना है। ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर डाइट लेनी है। फाइबर डाइट में जैसे कि आप सलाद लीजिए, रोटी लीजिए, दही लीजिए, छाछ ले सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन आपको जो बाहर का जंक फूड वगैरह है वो नहीं लेना है, क्योंकि ये चीज़ें कब्ज़ ज़्यादा बढ़ाती हैं। कब्ज़ रहेगी तो याद है ना normal delivery में प्रॉब्लम होगी, इसीलिए बाहर की चीज़ें बिल्कुल अवॉइड करें अगर normal delivery आप कराना चाहती हैं तो। इसके बाद आप कब्ज़ से बचने के लिए नौवें महीने में क्या कर सकते हैं, जैसे कि normal delivery के लिए घी पीने की सलाह दी जाती है, दूध में घी डालकर पीने की सलाह दी जाती है, जिससे कि गर्भाशय में चिकनाहट आए और आपका बच्चा जल्दी ही नीचे की तरफ आ जाए और normal delivery आसानी से हो जाए। तो आपको दूध में घी नहीं पीना है अगर आपको कब्ज़ की दिक्कत है तो, इस बात का आपको ध्यान देना है। दूध में घी ना पी के आपको गुनगुने पानी में घी पीना है। इससे क्या होगा, आपको कब्ज़ की दिक्कत नहीं होगी, कब्ज़ की दिक्कत आपकी ख़त्म हो जाएगी और आपकी डिलीवरी में भी आसानी होगी। दूध में घी पीने से आपकी कब्ज़ की दिक्कत और ज़्यादा बढ़ सकती है, इसीलिए ध्यान दें। अगर आपको प्रेगनेंसी में कब्ज़ की दिक्कत है, मतलब कि मैं और डिस्क्राइब कर देती हूँ, कई लोग कब्ज़ में भी कंफ्यूज हो जाते हैं। कब्ज़ का मतलब होता है आपको दो तीन दिन में पॉटी आना, डेली पॉटी नहीं आना, टाइट पॉटी आना, बहुत ज़्यादा सख्त पॉटी आना, तो ये कब्ज़ के सिम्टम होते हैं। पॉटी करते टाइम दर्द होना, इस तरीके के सिम्टम होते हैं कब्ज़ होने के। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम आप फेस कर रही हैं तो इन बातों का आप ध्यान रखें। एक तो दूध में घी ना पिएं, दूसरी चीज़ हेल्दी डाइट लें और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं और अपनी जो डेली रूटीन में वॉकिंग वगैरह होती है वो भी करते रहें, क्योंकि वो भी ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे कि आपका नौवां महीना लग जाता है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा गुनगुना पानी पीना चाहिए या गुनगुने पानी से आप नहा भी सकते हैं, ठीक है। ऐसा आपको डिलीवरी के पंद्रह से बीस दिन पहले करना चाहिए। गुनगुना पानी पिएं या फिर गुनगुने पानी से नहाएं, ये दो चीज़ में से आप एक कर सकते हैं, जो भी आपसे हो सके, गुनगुने पानी से नहाना या गुनगुना पानी पीना। प्रेगनेंसी के नौवें महीने में गुनगुना पानी पीने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। कब्ज़ से तो आपको बचाते ही हैं, साथ में आपकी जो मसल्स होती हैं उनमें खिंचाव होना शुरू हो जाता है जब आपका शरीर डिलीवरी के लिए तैयार होता है, तो ये उनमें भी रिलैक्स देता है आपको। जो पेन होता है मसल्स में उनमें भी रिलैक्स मिलता है और आपकी normal delivery के लिए जो मसल्स फ्लेक्सिबल बननी होती है ना, वो भी बनती हैं। तो कुल मिला के गुनगुना पानी पीने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं आपकी normal delivery के लिए। तो नौवां महीना लगते ही आपको गुनगुने पानी का सेवन करना स्टार्ट कर देना चाहिए। और अब तो मौसम भी अच्छा हो रहा है, ठंडियाँ आ रही हैं, तो आप पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ज़रूरी नहीं पूरा दिन पिए आप, जैसे कि सुबह पी लिया एक दो ग्लास आपने एक एक घंटे के गैप से, इवनिंग में पी लिया थोड़ा एक आध गिलास आपने आफ्टरनून में ले लिया, इस तरीके से। इतना ज़्यादा गर्म पानी नहीं पीना है, हल्का गुनगुना पानी आपको सिप सिप करके पीना है। तो दिन के आप तीन से चार ग्लास गुनगुने पानी के ले सकती हैं, बाकी नॉर्मल वाटर आप ले सकती हैं। लेकिन ध्यान रखें, ठंडा पानी इस टाइम आपको नहीं पीना है। ठंडा पानी पीने से आपकी मसल्स में सूजन आएगी, आपको दिक्कत होगी। इसीलिए नौवें महीने में ध्यान रखें, फ्रिज का ठंडा पानी नहीं पिए, हल्का गुनगुना या नॉर्मल वाटर ही आपको पीना चाहिए। और आप नहा भी सकते हैं, जैसे कि आप मॉर्निंग में गुनगुने पानी से बाथ ले सकते हैं, सोते टाइम आप बाथ ले सकते हैं हल्के गुनगुने पानी से, नॉर्मल टेम्परेचर पे जो होता है, ज़्यादा गर्म नहीं और ना ज़्यादा ठंडा, नॉर्मल हल्का गुनगुना पानी जो होता है वो आप ले सकते हो। ठंडियों का टाइम आ रहा है तो आप हल्के गुनगुने पानी से डेली नहाइए, दो टाइम नहाइए, और ज़्यादा आपको फ़ायदे मिलेंगे normal delivery को आसान बनाने के लिए। और साथ में अपनी एक्सरसाइज करते रहिए, वॉकिंग करते रहिए और गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन करते रहिए, जो मैं आपको वीडियो में बताती रहती हूँ। तिल के लड्डू हैं, खजूर हैं, गुड़ है, गुड़ वाला दूध आप ले सकते हैं, हल्दी वाला दूध ले सकते हैं, केसर वाला दूध ले सकते हैं, आप ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, ऐसे ही बिना पानी में भिगोए हुए ऐसे ही ड्राई फ्रूट्स आप ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें अगर आप नौवें महीने में करते हैं तो आपकी डिलीवरी बहुत ज़्यादा आसान बनती है। चैनल पर काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं, आप वो देख सकते हैं, कमेंट्स भी पढ़ सकते हैं। काफ़ी लोगों को इन टिप्स को अपनाने के बाद आसानी से कुछ ही मिनटों में normal delivery हुई है, तो आपकी भी हो सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आप इन टिप्स को अपनी normal delivery को आसान बनाने के लिए ज़रूर अपनाएंगे। मिलते हैं ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, thank you.